Friends, welcome back my channel. दोस्तों आपसे स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Allstudycenter. दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Jcert Class 7 का साइंस दोस्तों, ठीक है। चैप्टर दोस्तों आपका 11 है, चैप्टर का नाम है अम्ल क्षारक और लवण दोस्तों, ठीक है। इस वीडियो में इसको हम देखने वाले हैं फुल क्वेश्चन और Solution दोस्तों। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल पर नए हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें तो ठीक है। और क्या करें, वीडियो का लिंक आप जरूर दोस्तों साथ शेयर करें ताकि झारखंड का हर एक स्टूडेंट इससे जुड़ सके दोस्तों, ठीक है। और सभी को पढ़ाई में अच्छा मौका मिल सके दोस्तों, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट बस यही कर रहा हूँ कि आप लोग क्या करें, वीडियो का लिंक हर जगह शेयर जरूर करें दोस्तों, ठीक है। चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, समझिए। बोल रहा क्या, नीचे दिए प्रश्नों के चार चार विकल्प दिए गए हैं, ठीक है। सही पर सही का निशान लगाइए दोस्तों, ठीक है बच्चों। तो आपका एन पहला आपका क्वेश्चन जो है इसका बच्चों, सिरका में लाल और नीले लिटमस पत्र को बारी बारी से डुबोते हैं, बताइए क्या होगा बच्चों, ठीक है। तो क्या कहते हैं हम लोग कि जब जो सिरका उसमें क्या कहते हैं कि लाल और नीले लिटमस पत्र को बारी बारी से डुबाते हैं तो क्या होगा बच्चों, ठीक है। कि का नंबर का लाल लिटमस नीला हो जाएगा और नीले लिटमस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। ख नंबर है नीला लिटमस पर लाल हो जाएगा और लाल लिटमस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ग नंबर है लाल और नीले लिटमस पर का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा सो, ठीक है। घ नंबर है लाल नीला और नीला लाल हो जाएगा सो, ठीक है। सही दोस्तों इसमें आपका हो जाएगा, आपका ख नंबर को सही मारिए बच्चों आप लोग, ठीक है। यानी कि नीला लिटमस लाल हो जाएगा और लाल लिटमस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा सो, ठीक है बच्चों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर दूसरा सो, ठीक है। समझिए क्या बोल रहा है, कपड़े में लगे हल्दी के दाग को जब साबुन से धोते हैं तो उसका रंग हो जाता है बच्चों, ठीक है। क नंबर आपका ऑप्शन बच्चों आपका है बैगनी, ख नंबर है हरा, ग नंबर है लाल, घ नंबर है पीला सो, ठीक है। तो बच्चों सही इसमें जो आपका हो जाएगा लाल दोस्तों, आपको यानी कि ग को सही लगाइए दोस्तों, ठीक है। चलते बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, आप क्वेश्चन नंबर तीसरा दोस्तों, समझिए क्या बोल रहा है कि एक विलयन में अगर लाल लिटमस पत्र डालने पर लाल ही तथा नीला लिटमस पर डालने पर नीला ही रह जाता है तो वह किस प्रकार का विलयन है दोस्तों, ठीक है। देखिए बच्चों पहला आपका ऑप्शन आपका दिया हुआ है अम्लीय, ख नंबर है क्षारकीय, ग नंबर उदासीन, घ नंबर इनमें से कोई नहीं दोस्तों, ठीक बच्चों। देखिए इसका सही बच्चों आंसर ग नंबर दोस्तों, ठीक है, यानी कि उदासीन दोस्तों, ठीक है। चलते बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर चौथा सौ बोरा अम्ल और क्षारक को उचित मात्रा मिलाने पर दोस्तों, ठीक है। तो क नंबर का ऑप्शन क्या है कि अम्ल का गुण नष्ट हो जाता है, क्षारक का नहीं, ठीक है। ख नंबर है क्षारक का गुण नष्ट हो जाता है, अम्ल का नहीं। ग नंबर है दोनों का गुण नष्ट हो जाता है। घ नंबर है सभी सही बच्चों, ठीक है दोस्तों। दोस्तों का सही बच्चों आपका हो जाएगा सही बच्चों इसमें आपको दोनों का गुण नष्ट हो जाता है बच्चों, ठीक है, यानी कि आपको मानना है ग नंबर सही दोस्तों, ठीक है, दोनों का गुण नष्ट हो जाता है बच्चों, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग क्वेश्चन नंबर पाँचवा दोस्तों समझिए क्या बोल रहा है, मिट्टी अम्लीय हो तो किसान को मिट्टी में क्या डालने की सलाह देंगे बच्चों, ठीक है। क नंबर आपका है जैव पदार्थ, ख नंबर है रासायनिक उर्वरक, ग नंबर है काली चूना या बुझा हुआ चूना, घ नंबर है साइट्रिक अम्ल का छिड़काव दोस्तों, ठीक है। दोस्तों इसमें सही बच्चों आपका हो जाएगा ग नंबर सही मारिए बच्चों आप लोग, ठीक है, यानी काली चूना या बुझा हुआ चूना दोस्तों, ठीक है। चलते बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों हम लोग क्वेश्चन दोस्तों हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर दूसरा। समझिए दोस्तों क्या बोल रहा है कि अम्ल और क्षारक में क्या अंतर है दोस्तों, ठीक है बच्चों। देखिए इसका आप उत्तर समझिए, अम्ल और क्षारक में अंतर दोस्तों, ठीक है, सिंपली समझिए। देखिए बच्चों इस तरह आपको क्या करना है, अपने नोटबुक में इस तरह से आपका कॉपी में बना ड्रॉ कर लेना बच्चों, ताकि इधर आपको लिखना अम्ल, इधर आपको लिखना क्षारक दोस्तों, सिंपली बच्चों, ठीक है। देखिए इस तरह क्या करना बच्चों, इधर आपको आप यहाँ पर ये नंबर से लिखेंगे पहले दोस्तों कि अम्ल का विस्थापन योग हाइड्रोजन होता है बच्चों, ठीक है, क्या हाइड्रोजन होता है, ठीक है। देखिए क्षारक समझिए ए नंबर में बोल रहा क्या कि क्षारक का क्षारक में विस्थापन योग हाइड्रोक्सिल मूलक होते हैं बच्चों, ठीक है। ठीक है, चलेंगे आप जब अम्ल का बी नंबर, तो नीला लिटमस को लाल करता है बच्चों, ठीक है। देखिए बी नंबर से लाल लिटमस को नीला कर देता है बच्चों, ठीक है, सिंपली समझिए। चलेंगे अब सी नंबर, बोल रहा क्या कि अम्ल का स्वाद खट्टा होता है दोस्तों, ठीक है। ठीक है, क्षारक का क्षारक का स्वाद कड़वा होता है दोस्तों, ठीक है। चलेंगे अब डी नंबर, देखिए बोल रहा क्या दोस्तों कि यह फिनोलोफथलीन के साथ कोई रंग नहीं बनाता है बच्चों, ठीक है। देखिए बच्चों चलेंगे इधर हम लोग क्षारक का बच्चों समझिए, बोला क्या कि डी नंबर में फिनोलेप्थलीन का रंग गुलाबी बनाता है बच्चों, ठीक है, गुलाबी बनाता है बच्चों, ठीक है। चलते बच्चों अब नेक्स्ट क्वेश्चन कि लिटमस विलयन किस पौधे से प्राप्त किया जाता है बच्चों, ठीक है। तो लाइकन के पौधे किससे प्राप्त बच्चों किया जाता है हमको, लाइकन के पौधे से प्राप्त होता है बच्चों, ठीक है। इसको आप उत्तर सही से लिख लीजिए कॉपी से, नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है बच्चों। चलते हैं अब चौथा नौ क्या समझिए, बस तीन सूचकों के नाम लिखे हैं बच्चों, ठीक है। सूचकों का आपको नाम लिखना है, ठीक है बच्चों। देखिए आपको उत्तर यहाँ पर है पहला हल्दी, लिटमस, गुड़हल, ठीक है, की पंखुड़ियाँ बच्चों, ठीक है, गुड़हल की पंखुड़ियाँ बच्चों, ठीक है। इन तीनों का कॉपी से नोट डाउन कर लीजिए बच्चों। तीन सूचकों के नाम बच्चों आपको इस तरह लिखना है, हल्दी के लिखना है, लिटमस लिखना है, गुड़हल की पंखुड़ियाँ लिखना है बच्चों, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर पाँचवा बोल रहा है क्या कि सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का एक दूसरे को उदासीन करके क्या बनाते हैं बच्चों, लिखे हैं सो, ठीक है। देखिए बच्चों इस तरह आपको यहाँ पर सूत्र लिखा हुआ है H C L plus N A O H, ठीक है। इसको क्या करना है, तीर के निशान देना है यहाँ पर, यहाँ लिखे N A C L plus H two O plus उष्मा आपका निकल जाएगा बाहर दोस्तों, ठीक है। देखिए समझिए बच्चों का लिखा क्या, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक दूसरे को उदासीन करके सोडियम क्लोराइड एवं जल बनाते हैं, उत्पन्न होते हैं बच्चों। क्या बच्चों उसमें आपका उत्पन्न बच्चों होता है सिंपली बच्चों। देखिए आप उसका देखिए बाहर निकला है कि नहीं, क्या निकला है, देखिए आपका निकल गया बच्चों, यहाँ पर क्या निकला है कि सोडियम क्लोराइड निकला है बच्चों, ठीक है। फिर क्या निकला आपका, जल निकला यहाँ पर, ठीक है। फिर क्या निकला, उष्मा आपका निकल गया बाहर। निकल चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर छठा सब, ठीक है।
देखिए क्या बोल समझिए, बोल रहा क्या कि क्या होता है जब, तो पहला को अति अम्लता या गले में जलन से पीड़ित व्यक्ति प्रति अम्ल की गोली लेते हैं बच्चों, ठीक है। समझिए इसका आंसर बच्चों क्या समझिए आप, बोल रहा प्रति अम्ल और कुछ नहीं क्षारक होते हैं बच्चों, ठीक है। जब उदर में अम्ल की मात्रा बढ़ जाती है तो प्रति अम्ल की गोली ली जाती है, ठीक है। प्रति अम्ल अम्ल की उद, को उदासीन कर देता है और हमें आराम पहुंचता है बच्चों, ठीक है। इसको क्या करें, कॉपी में सिंपली जो नोटबुक में डाउन नोट कर लें सो, ठीक है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर देखिए बच्चों, अब छठा का ही दूसरा क्वेश्चन समझिए दोस्तों। देखिए क्या बोल रहा है, चींटी काटती है तो त्वचा में खाने वाला सोडा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, लगाते हैं दोस्तों, ठीक है बच्चों। तो समझिए इसका आंसर क्या है कि जब चींटी काटती है तो त्वचा में फॉर्मिक अम्ल डाल देती है बच्चों, ठीक है, जिससे जलन होने लगता है बच्चों, ठीक है। ऐसे स्थिति में खाने वाला नमी युक्त सोडा यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बच्चों, ठीक, केलेमाइन, ठीक है, विलयन मलकर उदासीन किया जा सकता है बच्चों, ठीक है, जिसमें जिंक कार्बोनेट होता है बच्चों, ठीक है। सिंपली चीज़ को भी क्या करें, कॉपी हम नोट डाउन कर लें। चलते हैं तीसरा छठा का तीसरा क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है। बोल रहा क्या कि कारखाने के अपशिष्ट जल को जलाशय में बहाने के पहले उदासीन किया जाता है बच्चों, ठीक है। कारखानों में जो आपका अपशिष्ट जल बच्चों का जलाशय में क्या बहाने के पहले क्या उसको उदासीन किया जाता है बच्चों, ठीक है। समझिए इसका आंसर बच्चों क्या है कि आप लोग के लिए, ठीक है। कल कारखानों से निकलने वाले पदार्थों में अत्यधिक अम्लीय पदार्थ होते हैं, ठीक है। ये मिट्टी एवं जलाशयों को दूषित कर देते हैं। अम्लीय पदार्थ मिट्टी को बंजर एवं जलाशयों को जहरीला बना देते हैं, ठीक है, जिससे पौधे एवं जलीय जीव नष्ट हो जाते हैं, ठीक है, हो जाते चाहे हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ठीक है। अतः कारखानों के अपशिष्ट को जलाशयों में विसर्जित करने से पहले क्षारकीय पदार्थ मिलाकर उदासीन किया जा सक जाता है बच्चों, ठीक है बच्चों, उदासीन किया जाता है बच्चों, ठीक है। सिंपली चीज़ को भी आप कॉपी में नोट डाउन कर लें। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग, क्वेश्चन नंबर चौथा बोल रहा क्या दोस्तों कि किसान अपने खेतों की मिट्टी में चूना डालता है, ठीक है। किसान अपने खेतों में मिट्टी में चूना डालता है, क्यों बच्चों, ठीक समझिए, जानते इसका आंसर दोस्तों, इसको कॉपी नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। अत्यधिक अम्लीय या अत्यधिक क्षारकीय मिट्टी फसल के लिए अच्छी नहीं होती है, ठीक है। अत्यधिक रासायनिक उर्वरकों के उपयोग से मिट्टी अम्लीय हो जाती है, ऐसे स्थिति में पौधों की वृद्धि अच्छी नहीं होती है बच्चों, ठीक है। जब मिट्टी अत्यधिक अम्लीय होती है तो ऐसी स्थिति में बिना बुझा हुआ चूना यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, या बुझा हुआ चूना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बच्चों, ठीक है, मिट्टी में मिला कर उपचारित किया जा सक जाता है बच्चों, ठीक है, क्या कहते हैं, उपचारित किया जाता है बच्चों, ठीक है। सिंपली तो इसको भी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर हम चलेंगे सेवन दोस्तों, ठीक है। बोल रहा क्या, क्या आसुत जल अमलीय, ठीक है, क्षारकीय उदासीन होता है बच्चों, ठीक है। आप इसकी पुष्टि कैसे करेंगे दोस्तों, ठीक है। चलते इसका आंसर की दोस्तों समझते हैं। आसुत जल में बारी बारी नीला और लाल लिटमस डालते हैं, ठीक है, तब उस, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता बच्चों, ठीक है। इससे पुष्टि होती है कि आसुत जल उदासीन है बच्चों। उससे पुष्टि क्या होता है कि आपका आसुत जल क्या आपका उदासीन है बच्चों, ठीक है। सिंपली इसको भी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। चलते जो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग क्वेश्चन नंबर एट, नंबर आठवां दोस्तों समझिए क्या बोल रहा है आप कि निम्नलिखित कथन यदि सही है तो सही लगाना आपको, ठीक है, अथवा गलत है तो गलत लिखिए बच्चों, ठीक है। देखिए बच्चों क्या करना आपको, पहला क्वेश्चन इसका है, नाइट्रिक अम्ल लाल लिटमस को नीला कर देता है बच्चों, ठीक है। दोस्तों आपका ये सही होगा, आपका गलत होगा बच्चों, ठीक है। दोस्तों अगर यह क्या होगा आपका गलत होगा सिंपली बच्चों, ठीक है। तो इसको क्या कीजिए आप गलत यहाँ पर लगा दीजिए निशान दोस्तों, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर दूसरा आप बोला सोडियम हाइड्रोक्साइड नीले लिटमस को लाल कर देता है बच्चों, ठीक है। दोस्तों ये भी तो क्या होगा आपका होगा गलत हो जाएगा बच्चों, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तीसरा बोला क्या सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक दूसरे को उदासीन करके लवण और जल बनाता है बच्चों। सिंपली बच्चों आपका ये हो जाएगा सही दोस्तों, आपको सही इसको लगा दीजिए बच्चों, ठीक है, यानी कि इसको सही निशान लगा दीजिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर चौथा बोला क्या सूचक वह पदार्थ है जो अम्लीय और क्षारकीय विलयन में भिन्न रंग दिखाता है बच्चों, ठीक है। तो बच्चों ये भी आपका क्या है सही दोस्तों है, ठीक है, सूचक पदार्थ है दोस्तों, ठीक है, इसको सही मारिए। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पाँचवा दोस्तों, ठीक है। दंत क्षय क्षारक की उपस्थिति के कारण होता है बच्चों, ठीक है। दोस्तों ये आपका क्या जाएगा गलत हो जाएगा। तो सिंपली बच्चों इसको क्या कीजिए गलत का निशान लगा दीजिए यहाँ पर, ठीक है। बच्चों हो चुका है आपका यहीं पर दोस्तों आपका चैप्टर का एंड हो गया सो, ठीक है। दोस्तों आप क्या कीजिए, चैनल को अगर आप सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, सो ठीक है, आपको बहुत इससे फायदा मिलेगा दोस्तों। आज तो क्या ये वीडियो को हर जगह शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते नेक्स्ट वीडियो में सबके साथ, ठीक है।